हलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे चोकोलावा केक ये रेसेपी की खास बात ये है कि इसके लिए आपको सिर्फ तीन इंग्रेडियन्ट चाहिए होगे बिस्किट, चोकलेट और मिल्क अब बिस्किट के बीच के हिस्से का क्रीम निकाल देजिए बिस्किट के लिए आप बॉन बिस्किट या ओरियो बिस्किट या उरियो बिस्किट यूज़ कर सकते हो मिक्सर के जार में सारे बिस्किट डाल देजिए और उस बिस्किट को अच्छे से ग्राइंड दीजिए देखिए, इस तरह से बिस्किट का अच्छा सा पावडर बनना चाहिए, अब हम चोकलेट को मेल्ट करेंगे, इस तरह से हम अपनी चोकलेट को मेल्ट करेंगे, चोकलेट के लिए आप कोई भी डार्क चोकलेट या गर्मे पड़ी चोकलेट यूज़ कर सकते हो, ये चोकलेट बिस्किट का पावडर, Milk and Melted Chocolate Melted Chocolate में बिस्किट पावडर डालिए सब्सक्राइब किजे एंड किछन और बेल आइकन को दपाईए अब उस में थोड़ा सा मिल्क डालिए और उसे अच्छे से मिक्स किजे अगर आपके पास ओवन नहीं है तो भी आप ये चोकोलावा केक बना सकते हो इसके लिए एक कडाई लेजिए, कडाई में नमक डालिए और उसके उपर कोई भी एक स्टेंड या कटोरी रख दीजिए स्टेंड के उपर एक प्लेट रख दीजिए उसे 10 से 15 मिनिट प्रिहिट कीजिए अब हम चोकलावा केक बनाने के लिए उसका मोल्ड बनाएंगे मोल्ड बनाने के लिए एक फॉइल पेपर लीजिए उसे स्क्वेर काट दीजिए उसे फोल्ड कर दीजिए अब उसको एक क्लास के सपोर्ट से चारो साइट से दबा दीजिए मोल्ड की कॉनर्स को आप बहर की तरफ थोड़ा सा फोल्ड कर दीजिए जिसकी वज़ा से मोल्ड थोड़ा सा स्ट्रॉंग बनेगा मोल्ड की अंदर थोड़ा सा बटर स्प्रेड कर दीजिए अब हमारी preheated कडाई में अपने mold रख दीजे उसमें हमारा ready किया हुआ चॉकलेट, विस्किट पाउडर और milk का mixture डाले सब्सक्राइब कीजे end kitchen और bell icon को दबाईए उसके उपर एक एक पीस dark chocolate रख दीजे ये dark chocolate आपका चॉकलेट का लावा बनाने में help करेगा उसके उपर थोड़ा सा chocolate डाल के उसे cover कर दीजे और इसको cook होने के लिए 10-15 मिनिट के लिए रख दीजे अगर आपके पास oven है तो ये mold को preheated oven में 180 degree temperature पे 5 मिनिट के लिए रख दीजे देखिए ready हो गया एकदम soft and tasty domino style चॉकलावा cake ऐसी और tasty healthy and yummy recipes के लिए subscribe कीजे and kitchen ये वीडियो को like कीजे comment कीजे और अपने friends और family के साथ share कीजे आपके लिए रख़िए और आपके लिए पका ड्ते हैं